SIR आज के वीडियो क्लास में आप क्या लेकर आए हैं? तो आज के वीडियो क्लास में आप लोग के लिए लेकर आया हूँ, बहुत सारे ऐसे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको Past Tense में प्रॉब्लम है। तो मैं आप लोग का कीमती समय ज़्यादा ना लेते हुए आप लोग के लिए एक ख़ास वीडियो लेकर आया हूँ। फटाफट क्या कीजिए, कॉपी को ओपन कर लीजिए और मैं Past Tense का जो कंप्लीट नॉलेज जो मैं आज आप लोग को देने जा रहा हूँ, ठीक है, उसको फटाफट आप क्या कीजिए, नोट डाउन कीजिए। और नोट डाउन से प-, करने से पहले सबसे पहले क्या कीजिए, मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। मैं आप लोग का SKS SIR, मैं आप लोग के लिए क्लास वन, क्लास टू एकदम जीरो लेवल से एडवांस लेवल तक ग्रामर लेकर आया हूँ। तो let start. तो सबसे पहले आपको बता दे रहे हैं Past Tense किसे कहते हैं, ठीक है। What do you mean by Past Tense? देखिए, जो भी काम बीते हुए समय में अगर होता है तो उसको कहते हैं Past Tense। जैसे वह चोर था, ठीक है, वह बीमार था, मैं डॉक्टर था, लेकिन अभी वो है नहीं, ठीक है। कोई भी काम या कोई भी कंडीशन बीते हुए समय में था लेकिन अभी वो सिचुएशन नहीं है, तो उसको हम लोग Past Tense कहते हैं। सर Past Tense को हम लोग English के सेंटेंस में, मीन्स English के किताब में how to identify means कैसे पहचानेंगे। जब दिए हुए सेंटेंस में सेंटेंस सब्जेक्ट के बाद में देखिएगा Was और Were, ठीक है, सेंटेंस के में सब्जेक्ट के बाद देखिएगा Was और Were, तो समझ जाइए कि वह Past Tense चल रहा है। क्या चल रहा है my dear students? Past Tense चल रहा है। सर Past Tense को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? Past Tense को हम लोग हिंदी में कहते हैं भूतकाल। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं कि सबके लिप्स पे देखिएगा क्या होगा, Past Tense Past Tense Past Tense रहता है, लेकिन इसका हिंदी उन लोगों को नहीं मालूम है, क्योंकि बड़े-बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम में या ऊंचा लेवल में जाकर आपसे पूछा जाएगा, बोलेगा कि Past Tense का बताइए तो हिंदी क्या होता है, तो Past Tense को हम लोग कहते हैं भूतकाल, ठीक है। तो सर भूतकाल में हम लोग को क्या सीखना है? Was और Were। देखिए ये Past Tense अगर आज आप सीख जाइएगा तो कभी भी आप छोटा-छोटा सेंटेंस किसी से English में बात कर सकते हैं, छोटे-छोटे। या मान लीजिए कहीं लेटर लिखना चाहते हैं या किसी को WhatsApp में English में टाइपिंग करना चाहते हैं, Was Were का इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो मेरे इस वीडियो से आपको बहुत सपोर्ट मिलेगा। यहाँ तक कि बड़ा-बड़ा एग्जामिनेशन हॉल में, स्कूल और कॉलेज के एग्ज़ाम में भी आप क्रैक कर सकते हैं, एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं Was Were का इस्तेमाल करके, ठीक है। तो चलता हूँ आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन का मतलब क्या होता है? पहचान। मीन्स जब सुबह से लेकर शाम तक, जब सुबह से लेकर मान लीजिए शाम तक, आप मान लीजिए कोई भी सुबह से शाम तक कोई भी अगर जब हिंदी बोल रहे हैं, ठीक है, तो हिंदी बोलते वक्त में देखिएगा हम लोग प्रेजेंट टेंस का भी इस्तेमाल करते हैं, Past Tense का भी इस्तेमाल करते हैं और फ्यूचर टेंस का भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो किसी भी हिंदी के वाक्य में या बंगला के वाक्य में या किसी भी लैंग्वेज के वाक्य में लास्ट में देखिएगा था, थे, थी, था मतलब किसी भी हिंदी के वाक्य का लास्ट में देखिएगा था रहेगा तो समझ जाना Past Tense. हिंदी के वाक्य में लास्ट में देखिएगा थे रहेगा, समझ जाना Past Tense. हिंदी का वाक्य में लास्ट में थी रहेगा, समझ जाना Past Tense. ठीक है सर, इसका बनाने का कोई चटकदार कोई फॉर्मूला है? तो इसके बनाने का चटकदार फॉर्मूला आपके सामने में देखिएगा, रूल। पहले आपको my dear students क्या लाना है, सब्जेक्ट। ठीक है, एस यू बी, सब का मतलब होता है सब्जेक्ट। फिर आपको लाना है Was और फिर वेयर, मीन्स Was और वेयर में आपको क्या करना है, किसी एक का इस्तेमाल करना है। ठीक है, अगर आप मन में मान लीजिए नॉट सोच रहे हैं, मतलब नहीं, नेगेटिव वर्ड, ठीक है, तो नॉट का इस्तेमाल कीजिएगा, नहीं तो मत कीजिए। फिर उसके बाद में क्या कीजिएगा, ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल कीजिए। ठीक है, आपको फिर बता देते हैं, Past Tense में कभी भी verb V one, V two, V three, V four, V five का इस्तेमाल नहीं होता है। फिर आप फुल स्टॉप, फुल स्टॉप क्या है, रात में जब आप सोते हैं ना बाबू, तो देखिएगा क्या होता है, दरवाज़ा बंद करके सोते हैं। तो उसी तरह जब सेंटेंस को लास्ट में जब आप आपका सारा मन का बात लिख लिए हैं तो आपको दरवाज़ा बंद करना होगा ना फुल स्टॉप देकर। तो सेम ये फुल स्टॉप क्या करता है, एक डोर का काम करता है सेंटेंस का। ठीक है, अब चलते हैं आप लोग को यह बताने के लिए, सर वॉच का इस्तेमाल कहाँ करेंगे, वेयर का इस्तेमाल कहाँ करेंगे। जब किसी सेंटेंस का, जब किसी सेंटेंस का पहला वर्ड मीन्स पहला आपका वर्ड देखिएगा आई, ही, ठीक है, आई मतलब मैं, ही मतलब वह, सी मतलब वह लड़की के लिए, इट कोई भी मान लीजिए, इट क्या है आपका इन्फिनिटिव है, ठीक है, डिटरमाइनर के अंदर आता है, मान लीजिए वस्तु के लिए, फूलों के लिए, ठीक है, तो इट के इट, राहुल, कोलकाता, ये जितने सारे वर्ड देख रहे हैं my dear, these all words are, ठीक है, इन सब के संग आप क्या लगाइएगा my dear, watch का इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि ये क्या है आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है। क्या है my dear, singular subject है, इसके संग आपको लगाना है वॉच का इस्तेमाल। वेयर कहाँ लगाना है my dear students, they, दे मतलब वे लोग, वी मतलब हम लोग, यू मतलब आप लोग, और तुम का मतलब भी यू होता है। बहुत सारे स्टूडेंट लोग मुझे क्वेश्चन करते हैं, सर तुम का English क्या होगा और तुम लोग का English क्या होगा, आपका English क्या होगा और आप लोग का English क्या होगा। तो ये देखिए, तुम और तुम लोग, आप और आप लोग, ये चार वर्ड का English, चार हिंदी वर्ड का English एक ही है, you. Boy में देखिए एस लगा हुआ है तो यहाँ क्या लगेगा, वेयर, रोहित एंड मुकेश। जब अगर एक आदमी का नाम आएगा तो वॉच का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन यहाँ दो आदमी का नाम है, रोहित एंड मुकेश, तो वेयर का इस्तेमाल करेंगे। तो they, we, you, boys, Rohit and Mukesh, इन सब के संग क्या लगाना है, वेयर का इस्तेमाल करना है।
अब चलते हैं एग्जाम्पल, मीन्स अब हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि इतना सारा जानदार और चटकदार और मसालादार आप फॉर्मूला तो सीख लिए, लेकिन इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे? सर कुछ चटपटा जैसा कुछ सेंटेंस तो बता दीजिए। देखिए यहाँ देखिए आपका पहला सेंटेंस क्या दिखा रहा हूँ, प्रैक्टिस करता हूँ my dear. चलिए फटाफट कॉपी को ओपन कर लीजिए। मैं व्यस्त हूँ, व्यस्त मतलब क्या होता है my dear? Busy. तो देखिए मैं के लिए क्या लगेगा my dear, पहले सब्जेक्ट आएगा, यहाँ फॉर्मूला देख लीजिए, पहले सब्जेक्ट, एक आदमी रहेगा तो Was, एक से ज़्यादा रहेगा तो वेयर, अगर सब्जेक्ट में एक से ज़्यादा रहेगा तो वेयर, फिर नॉट, फिर ऑब्जेक्ट। व्यस्त था तो क्या होगा, I was busy. Next, वह भूखा था, अभी वो भूखा नहीं है, बीता हुआ समय, वह भूखा था, वह भूखा था, he was hungry, he was hungry. तुम बेचैन थे, बेचैन मतलब छटपटाना या किसी बात का चिंता, तुम बेचैन थे, तो यू, तुम के लिए क्या लगेगा my dear, you, you के संग Was तो लगता नहीं है, वेयर, तो you were restless. हम लोग थके हुए थे, हम लोग थके थे, हम लोग थके थे मतलब मान लीजिए कहीं से आप आ रहे हैं, आप थक गए हो, तो हम लोग थके थे, तो हम लोग के लिए क्या लगेगा, वी, वी मतलब एक से ज़्यादा, तो वेयर, we were tired, ठीक है। तो my dear students आप समझ जाइए, ओवरऑल आप जो है इस वीडियो को फिर से आगे पीछे दाएं बाएं करके आप बार-बार इसको देखिए। और मेरा मकसद यही है, सारे कमज़ोर स्टूडेंट्स को, अपने स्कूल और कॉलेज के सारे बच्चों को मेरी वीडियो को इतना फैलाइए कि हर बच्चा जिसके पास में फीस ना हो ट्यूशन जाने के लिए, कहीं प्राइवेट स्कूल में English मीडियम पढ़ने के लिए, तो आप इस वीडियो को देख करके आज आप एक इस वीडियो के ज़रिए आप घर बैठे English बोल सकते हैं, घर बैठे लेटर सीख सकते हैं। सब मैं आपको धीरे-धीरे सिखाऊंगा। यह मेरा क्लास 2 है, ठीक है। जाकर मेरे यूट्यूब चैनल में देखिए SKS SIR, ठीक है, वहाँ आपको ग्रामर का एकदम जीरो लेवल से एडवांस लेवल तक पूरा मैं ग्रामर सिखाने आ चुका हूँ, ठीक है। मेरा ऑफलाइन क्लास जो है खिदिरपुर कोलकाता भू कैलाश ग्राउंड के पास चलता है, ठीक है। आप अगर कॉलेज का किसी भी English का रिलेटेड कोई भी कंपटीशन से लेकर मान लीजिए कि आपका कॉलेज से या कोई भी इग्नू एन आई ओ किसी भी से रिलेटेड अगर आपको नोट्स चाहिए तो मेरे दिए हुए WhatsApp नंबर में मुझे कांटेक्ट करें, ठीक है। मिलता हूँ।